जोग्रफिक का एक टॉपिक है आपके बस जिसमें मैक्सिमम चीजें जो है वो याद करने वाली है और जो है इसको याद कर लेंगे हम लोग तो टॉपिक है इंपोर्टेंट पासस तो सबसे पहले हम लोग साउथ इंडिया के अंदर जो पासस हैं उसकी चर्चा करते हैं और एक काम और करेंगे हम लोग कि जो है इसके मैप के ऊपर थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे कि किस मैंग डिस्टिक के अंदर या किस स्टेट के अंदर यह डिफरन पासस आपके लोकेटेड हैं और कुछ उसका जो सिगनिफिकेंस होगा वो तो सबसे पहले अगर पासस के बारे में हम लोग समझते हैं कि पासेस होता क्या है तो पासेस बेसिकली दो माउंटेन रेंजेस के बीच में गैप्स होते हैं उसी को हम लोग पासेस कहते हैं अब जैसे भोर घाट पास है आपके पास जो कहां पे लाई करता है महाराश्ट्रा के अंदर जो बॉम्बे और कनेक्ट करता है एक सेन कोटा पास है जो कि केरला के अंदर है तो कलम और कोलम और मदुरे को कनेक्ट करेगा उसके अलावा हिमालियन पासे सें जैसे कारा कोडम पास जमू एन कस्मीर के अंदर इंडिया और चाइना को कनेक्ट करता है बुर्जिल पास है जो जमू कस्मीर में ह कस्मीर वैली और सेंट्रल एशिया को कनेक्ट करेगा जो जिला पास है स्रीनगर और लेह को कनेक्ट करता है जम्मू एंद कस्मीर के अंदर बारा लाचा ला पास है आपके पास सिमाचल प्रदेश के अंदर मंडी को लेह से कनेक्ट करता है Sip Kila Passe है आपके पास सिमाचल प्रदेश के अंदर जो सिमला को Garrett Ouk जो है तिबत से connect करेगा एक है आपके पास Mana Passe जो के उत्राखंद के अंदर है जो आपके Man Sarover Lake को कैलास रेंज से connect करता है एक है आपके पैस नीती पास ठीक है जो उत्राखंड के अंदर है मान सरोबर को कैलास घाटी से कनेक्ट करता है लिपुल एक पास है आपके पास उत्राखंड के अंदर जो की मान सरोबर और कैलास घाटी को कनेक्ट करेगा नाथुला पास सिक्किम के अंदर है जो चुम्बी वैली के अंदर इंटरी का काम करेगा जेलेपला पास भी सिक्किम के अंदर है कलिंग पॉंग और लहासा को कनेक्ट करता है ये बॉम डिला पास अरुनाचल प्रदेश में है जो अरुनाचल प्रदेश को लहासा से कनेक्ट करेगा येंग येप पास है आपके पास अरुनाचल प्रदेश जो कि ब्रह्मपत्रा रिवर के एंट्री के साथ होता है पंकसाड पास है और नाचल प्रदेश में जो डिब्रूगर को मैनमार से कनेक्ट करता है फिर पीर पंजाल पास है जम्मू कस्मीर में जो कि जम्मू और स्रीनगर रोड को कनेक्ट करेगा बनिहाल पास है आपके पास जम्मू एन कस्मीर जो NH1-1 जम्मू स्रीनगर को कनेक्ट करता है जवाहर टेनल जिसके अंदर है रोहतांग पास हिमाचल प्रिदेश के अंदर आपका लाई करता है कुलू की रैंग रोड जो है वहां से पास करती है उसके अलावा अगिल पास है आपके पास जो लदाख और सिंक यांग लदाख जम्मू कस्मीर में और सिंक यांग चाइना को कनेक्ट करेगा बल्चा धूरा पास है उत्राखंड को तिबत से कनेक्ट करता है भूमला पास है अरुनाचल प्रदेश और लहासा को कनेक्ट करेगा चांगला पास है लद्दाक और तिबत को कनेक्ट करता है दीफू पास अरुनाचल प्रदेश को मैनमार से कनेक्ट करता है गुरन धाट है उदेपुर को सिरोही जो की राजस्थान में वहाँ पे कनेक्शन्स करेगा कारा कुरम लद्दाक और सिन कियांग को खार डूंगला जो है वो ले सियाचिन को नुब्रा वैले से कनेक्ट करता है ठागला पास जो हिमाचल प्रदेश को तिबद से कनेक्ट करता है अब जब ये फीगर्स आप देखेंगे तो इसको जो है काफी अच्छे से आप देख सकते हैं और भी छोटे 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 पास है जैसे जम्मु कस्मीर का इलाका है तियाई पे पीर पंजाल है बनिहाल पास है बुर्जिल पास है खाडूंग ला है सासेड ला है कारा ताग है अगिल पास है लनक ला पास है पैंसी ला पास है डिम जोड है बारा लाचा है चांग ला चारापला उसके अलावा जब हम लोग उत्राखंड के पास आते हैं तो उत्राखंड के अंदर थागला पास, माना पास, नीती पास, बालसा धूरा पास, मांग सा धूरा, लिपुलेक, मॉलिंग ला ठीक है बनिहाल पास में, जवाहर टेनल ध्यान में रखना है, गोरन घाट आपके पास, कहां पे दिख रहा है अपने को, तो गोरन घाट आपके पास, हल्दी घाटी के पास आपको दिख रहा है जो राजिस्थान में है एक असीर गढ़ पास है जो मद्द प्रदेश के अंदर है बाकी ठाल गाट और भोर गाट जो है मारास्टरा के अंदर है बाकी पाल गाट और पलककड और सेंकोटा गैब जो है आपके केरला और तमिलाडो के बीच में है आपके उसके अलावा अगर नॉर्थ हिस्ट में हम लोग जा रहे हैं तो जो है अरुनाचल प्रदेश के अंदर आपके पास टूंगला पास है बॉमडिला पास है डिहांग टीफू पास है ठीक है सिक्किम में आपके नाथुला जैलेपला गोईचला पास है पंक्साई करके एक पास है तो यह सारे जो है बहुत सारे पासस है जो आप टिस्ट मन स्टेट वाइस जो है उसको कंप्लीट करने के कोसिस करेंगे थैंक यू